गुड मॉर्निंग ऑल स्टूडेंट अपन पिछले क्लास में बहुपद के बारे में पढ़ रहे थे, अपन ने बेसिक नॉलेज, बेसिक जानकारी थी वो पूरी कर ली थी। उसमें अपन ने शून्यक के बारे में पढ़ा था। शून्यक में जब हमें दो पद देता है तो हम किस प्रकार शून्यक निकालते हैं। शून्य का मतलब है अक्ष का मान, चर का मान, y है तो y का मान हो जाता है। फिर तीन पद देता है तो कैसे करते हैं, चार पद देता है तो कैसे करते हैं, ये सब अपने जानकारी ले ली थी। एक बार मैं आपको दोबारा बताऊं तो दो पद होते हैं तो या तो कॉमन लेते हैं या फिर सर्वसम इकाई लगाते हैं। तीन सर्वसम इकाई मैंने आपको बताई थी, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एक बताई थी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, एक बताई थी A square minus B square. इसके बाद में तीन पदों के बारे में, तीन पद में हमने एक पद के जो अक्ष, एक तो स्क्वायर का पद होता है, एक अक्षर होता है, लेकिन जब एक इकाई अक्ष की पावर एक होती है उसके हम टुकड़े करते हैं, तीन पदों को चार में कन्वर्ट करते हैं। फिर चार में पहले दो में कॉमन लेते हैं, लास्ट के दो पदों में कॉमन लेते हैं, उसके बाद में दोबारा वापस कॉमन लेते हैं, जो ब्रैकेट के अंदर आता है वो दोबारा कॉमन लेते हैं। तो चलो अपन जैसे क्वेश्चन करेंगे वैसे आपके समझ में आ जाएगा। तो देखो हमारा क्वेश्चन है दो पॉइंट दो, दो पॉइंट एक में कुछ नहीं है, दो पॉइंट दो में पहला क्वेश्चन है कि निम्न के शून्य ज्ञात करो और सत्यता की जांच करो। तो देखो पहला, पहले हम दो पदों के बारे में जानकारी ले लें। तो दो पदों में दे रखा है चार यू स्क्वायर प्लस आठ यू, हमें एक क्वेश्चन दे रखा है बेटा चार यू स्क्वायर प्लस आठ यू. अब देखो सबसे पहले बेटा हमें ये जानकारी प्राप्त ज़रूरी है, ये जानकारी होनी ज़रूरी है कि इसमें पद कितने हैं, इसमें पद कितने हैं, एक और एक दो। तो मैंने आपको बताया था कि दो पदों में सबसे पहले कॉमन लेते हैं, यदि कॉमन नहीं आता तो सर्वसम इकाई लगाते हैं। तो देखो कॉमन इसमें चार है, इसमें आठ है, तो आठ के टेबल में, सॉरी चार के टेबल में आठ तो आता ही है। तो देखो चार है तो एक तो चार कॉमन आ गया, यहाँ पे यू है, यहाँ पे भी यू है, तो एक you common आ गया। तो देखो चार तो ये तो बाहर आ गया, यू की पावर दो है, एक बाहर आ गई तो एक रह गई अंदर, प्लस तो लगा दिया प्लस। इसके बाद में आठ, चार दूनी आठ तो अंदर रह गया दो, यू है ये आ गया बाहर। ये चीज़ समझ में आ गई कि हमने चार यू स्क्वायर प्लस आठ यू से चार you common ले लिया तो अंदर you plus दो आ गया। बस एक बार पहले के बराबर जीरो, चार यू बराबर जीरो, और एक बार ले लेंगे हम you plus दो बराबर जीरो, कि एक बार इसके बराबर जीरो, एक बार इसके बराबर जीरो, ताकि हम शून्यक निकाल सकें। तो u बराबर जीरो, ये चार इधर गुणा में है, इधर आ गया भाग में, तो u बराबर किसी भी संख्या के ऊपर जीरो होता तो उसका मान होता है जीरो।
यू का मान आ गया, एक यू का, यू का मान निकालना है, यू बराबर ये दो इधर प्लस का है उधर जाएगा, किसका हो जाएगा, माइनस का दो हो जाएगा। तो हमारे पास यू के ये दो शून्यक प्राप्त हो गए। ये क्या प्राप्त हो गए, शून्यक प्राप्त हो गए जो हमें ज्ञात करने थे। अब ये बोल रहा है कि शून्यांकों के गुणांकों की सत्यता की जांच भी करनी है। अगर बेटा ये क्वेश्चन तीन नंबर का आता है तो डेढ़ नंबर का मैटर ये रहता है और डेढ़ नंबर की इसकी जांच होती है जो अपन अभी करेंगे। हम लिखेंगे सत्यता की जांच, सत्यता, सत्यता की जांच, जांच, ये हमें सत्यता की जांच करनी है। तो देखो सत्यता की जांच के लिए हमें सबसे पहले लिखना होता है शून्यकों का योग, शून्यकों का योग, शून्यकों के योग को हम अल्फा प्लस बीटा से लिखते हैं। अब देखो आपके समझ में यह आना चाहिए कि अल्फा क्या है और बीटा क्या है। बेटा इसमें ये जो दो मान प्राप्त किए हैं, एक को तो आप अल्फा मान सकते हो और एक को आप बीटा मान सकते हो। जो हम दो शून्यक निकालते हैं उन, उसमें पहला अल्फा होता है, दूसरा बीटा मान लेते हैं अपन, ठीक है। तो ये शून्यकों का योग बराबर फॉर्मूला होता है माइनस बी बटे ए। अब देखो ये बी और ए क्या है, बी, बी है अक्ष का गुणांक, मैं आपको अभी आपको समझाऊंगा। अक्ष का गुणांक, अक्ष का गुणांक, उसके बाद में बटे ए है अक्ष स्क्वायर का गुणांक, अक्ष स्क्वायर का गुणांक, गुणांक। देखो ये फॉर्मूला होता है, ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी कि शून्यकों का सत्यता की जांच करते हैं तो एक तो होता है शून्यक का योग और एक होता है शून्यक का गुणनफल। तो देखो योग क्या होता है, शून्यकों के योग का फॉर्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बटा ए, अर्थात माइनस, ये तो फॉर्मूले का माइनस हो गया, बी, बी होता है अक्ष का गुणांक और ए होता है अक्ष स्क्वायर का गुणांक। ध्यान से देखना कि जैसे बहुपद है, बहुपद का जो व्यापक रूप है वो क्या होता है, A x square plus B x, A x square plus B x plus C, ये होता है। अब देखो इसमें जो एक्स स्क्वायर के साथ जो संख्या है वो तो ए का मान होता है, अक्ष के साथ जो संख्या है वो बी का मान होता है, जो अक्षर है वो सी का मान होता है। तो ये तो बहुपद से प्राप्त करते हैं। अब बताओ इससे ए बराबर ए बराबर जो स्क्वायर वाला पद होता है उसके साथ जो संख्या होती है वो मान किसका होता है, ए का। तो इसमें देखो चर, यहाँ पे चर अक्स है और यहाँ पे, यहाँ पे चर अक्स है और यहाँ पे चर क्या है, यू है, इतना ही तो फर्क है। इसमें चर क्या है, यू है, तो you square के साथ जो संख्या है वो ए का मान हो हो गया चार कॉमा बी बराबर, बताओ बी का मान जो अक्स के साथ जो संख्या है इसमें यू है तो यू के साथ जो संख्या है, देखो स्क्वायर वाला है वो ए का, सिर्फ पावर एक वाला है वो बी का, और जो अचर, अचर होता है जिसके साथ चर की राशि नहीं होती है वो होता है सी का मान, इसमें कोई राशि नहीं है, इसका मतलब इसका मान क्या हो गया, जीरो। बेटा इससे हमने ए बी सी के मान निकाले। ए बी सी के मान क्या होते हैं, जो स्क्वायर, देखो इसमें तीन पद होते हैं, एक तो स्क्वायर वाला होता है, एक पावर घात एक वाला होता है, एक अचर होता है। तो जो पावर दो वाला है वो तो ए का मान होता है, जिसकी पावर चर की पावर एक होती है वो किसका मान होता है, वो मान होता है किसका, बी का। और जो अचर होता है जिसके साथ चर राशि नहीं होती है वो मान होता है किसका, सी का। तो इससे हमने ए बी सी के मान निकाल दिए, ए का मान चार, बी का मान आठ और सी इसमें है नहीं, अचर राशि है नहीं, इसका मतलब सी का मान हो गया जीरो। तो देखो अपन जांच करेंगे। अब देखो ध्यान से देखना, एक लेफ्ट साइड है एक राइट साइड है। लेफ्ट साइड में आप शून्यकों का योग करोगे, शून्यक है अल्फा प्लस बीटा, ध्यान रखना ये अल्फा और बीटा जो आपने शून्यक निकाले हैं वो मान आएगा। तो यहाँ पे मान है जीरो, जीरो प्लस अल्फा में बीटा जोड़ना है, बीटा का मान है माइनस दो, तो यहाँ पे अपने मान लगा दिया माइनस दो बराबर माइनस, ये फॉर्मूले का माइनस लगाया मैंने, बी, बोलो बी की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू दे रखी है हमें आठ बटे ए, ए की वैल्यू कितनी है चार। क्या किया हमने, एल एच एस और आर एच एस, हमने एल एच एस और आर एच एस दोनों में हमने मान रखे हैं। तो देखो जीरो है, ये प्लस और माइनस ये हो गया माइनस का दो बराबर आठ में चार का डिवाइड करेंगे तो चार दूनी आठ हो गया दो, लेकिन ये भी किसका हो गया माइनस का, तो ये हो गया एल एच एस बराबर एल एच एस बराबर क्या हो गया आर एच एस। इसका मतलब ये हमारी जांच सही है, क्या है सही है। बेटा अभी तक जांच पूरी नहीं हुई है, ये तो शून्यकों का सिर्फ क्या है योग है। अब जांच करेंगे शून्यकों का गुणनफल। तो देखो शून्यकों का, शून्यकों का ये जांच के दो पॉइंट होते हैं, शून्यकों का गुणनफल, गुणनफल शून्य को शून्य क्या है? अल्फा और बीटा, भाई दो ही तो हैं, तो शून्य हो गए अल्फा इंटू गुणनफल का मतलब है गुणा, भाई शून्यकों का योग, योग का मतलब है अल्फा और बीटा को जोड़ दो और गुणनफल का मतलब है अल्फा को बीटा से गुणा कर दो, तो बराबर होगा सी बटे ए। देखो सी क्या होता है, मैंने आपको बताया था, सी होती है अचर राशि बटा ए है, वही है जिसमें ए इसमें था एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर का गुणांक, गुणांक। अब देखना अल्फा और बीटा, अल्फा का मान कितना है जीरो गुणा बीटा, बीटा का मान कितना है माइनस का दो बराबर सी। सी अभी देखो सी का मान निकाला था अपन ने, ए का मान चार था, बी का आठ और सी का क्या है जीरो है, तो यहाँ पे अपन जीरो लगा देंगे, जीरो बटे ए, ए का मान कितना है बेटा, ए का मान है चार। किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करेंगे मान आएगा जीरो, किसी भी संख्या में जीरो में किसी भी संख्या का डिवाइड करेंगे तो भी मान क्या आएगा जीरो आएगा। इसका मतलब इसमें भी एल एच एस बराबर क्या आ गया, आर एच एस आ गया, एल एच एस बराबर क्या आ गया, आर एच एस प्राप्त हो गया। इसका मतलब हमने शून्यकों का योग, देखो दोबारा देखना, पहले सबसे पहले हमें क्वेश्चन दिया, दो पद दिए, दो पदों को हमने कितने पदों में कन्वर्ट किया, दो पदों में। सबसे पहले लेते हैं कॉमन, कॉमन नहीं आता तो सूत्र लगाते हैं, सर्वसमिका लगाते हैं, तो हमने चार you common ले लिया, तो हमारे पास दो पार्ट रह गए, एक तो रह गया चार यू, एक रह गया you plus दो, ये एक बार पहले के बराबर जीरो, इससे यू का मान जीरो आ गया, एक बार दूसरे के बराबर जीरो, तो इससे माइनस का दो प्राप्त हो गया। किसी भी बहुपद को आप हल करोगे तो मिनिमम कम से कम आपको दो शून्यक प्राप्त होंगे हमेशा। तो देखो जीरो और माइनस दो, ये हम अल्फा और बीटा के मान मान लेंगे कि ये हो गया अल्फा और ये हो गया बीटा। उसके बाद में शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल ये करते हैं जांच। शून्यकों के योग की होती है माइनस का बी बटा ए और शून्यकों का गुणनफल होता है सी बटा ए। इस प्रकार से हम ये जांच प्राप्त करते हैं। और इससे ये तो दो पद वाला था, अब तीन पदों वाला अपना नेक्स्ट क्लास में आपको बता देंगे। धन्यवाद।